पीठ का दर्द चाहे Lower Back हो चाहे अपर, तो आज मैं थोड़ा सा लोअर के बारे में बताने वाली हूँ कि सिंपल सिंपल एक्सरसाइजेस करके आप अपने पीठ के दर्द से कैसे बाहर आ सकते हो। सो, उसके लिए आप कोई चेयर हो, टेबल हो, कुछ भी आपके पास जो अवेलेबल हो उस पर ले लीजिए। अब ये कहाँ कहाँ मदद करेगा, एल फोर एल फाइव में जिसको प्रॉब्लम है, स्लिप डिस्क है जिसको बोल देते हैं, इस एरिया में दर्द, ज़्यादा देर खड़े रहने से भी अगर आपके हिप्स और ये एरिया, ये इस एरिया को लंबर एरिया जो है ये दुखता है तो आपको ये एक्सरसाइज कर लेनी चाहिए। और बहुत ही सिंपल है, बड़े आसान शब्दों में मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपको ये भी डर ना रहे कि मैं ठीक कर रही हूँ कि मैं गलत कर रही हूँ। ओके, सो जस्ट अंडरस्टैंड। हमने कोई भी इस हाइट की चीज ले ली, टेबल ले लिया या चेयर ले ली। अब मैंने क्या करना है, दोनों हाथों को इसके ऊपर प्लेस किया, पांव धीरे धीरे गए पीछे। Can you see this? Okay. अब आपने धीरे धीरे अपनी चेस्ट को नीचे ले जाना है, नीचे नीचे। हाँ, अब जैसे ही आप यहाँ आते हो आपको एक बड़ा अच्छा सा प्रेशर यहाँ फील होता है, लेकिन मेक श्योर आपकी लेग्स बहुत आगे नहीं होंगी और बहुत पीछे नहीं होंगी, फिर नहीं होगा। लेग्स को अगर ध्यान से नोटिस करें so they are straight. Okay, इतनी पीछे ही जाना है कि वो सीधी हो। ऑल राइट, एडजस्ट किया, हेड को हल्का सा नीचे ले गए, देखा सामने, क्योंकि ज्यादातर पाया जाता है जिसको बैक पेन है उसको सर्वाइकल पेन भी होता है मेजोरिटी केसेस में, तो नीचे नहीं देखना, सामने देखना है। नीचे गए, होल्ड किया, फिर ऊपर आए, फिर नीचे गए। इस तरह से अपनी बैक को डिपेंडिंग अपॉन आपको कितना पेन है, अगर आप इतना फील कर रहे हो अच्छे से तो हेड नीचे ले जाओ ऐसे। फिर आप इसको इवन शेक कर सकते हो, one two three four five six seven. Again depending upon आपकी सिवियरिटी क्या है, अगर बहुत डीप पेन है तो आराम से खड़े हो जाएं। एक चीज और इसमें ऐड कर लो, क्या इस तरह से खड़े हो, अब एक लेग को उठाने की कोशिश करो और लेग को पीछे सीधा करो। ओके, होल्ड करके रखो, पांच चार तीन, टो पीछे है, ऐसे नहीं, ऐसे लेग ऐसे नहीं है, सीधी करने की कोशिश है। एक, वापस आ गए, फिर से सांस लिया, अच्छे से गहरी सांसें ली, और फिर पीठ का दर्द बहुत जानलेवा होता है, I know that. हाँ जी, पेन किलर्स लेने की बजाय बेड से उठें और कुछ करें अपने लिए। इस तरह से होल्ड किया, पांच चार तीन दो और एक, वापस आए और अपना रिलैक्स किया। अब क्वेश्चन है ये कितनी देर करना है, कम से कम दस पंद्रह मिनट तो आप कीजिए। ओके, मतलब आप टाइमर लगाकर कि लेग उठाया, फिर रिलैक्स किया, फिर बीच में किया, तो इस तरह से इसे दस पंद्रह मिनट परफॉर्म करो। एक और चीज जो आप इसमें कर सकते हैं वो क्या है, आप इस तरह से चेयर के सामने बैठ जाओ।
घुटने के बल, घुटने के नीचे दर्द है तो कुछ रख लो। इस तरह से कोई आपके पास इस साइज का स्टॉल हो, टाल हो, कुछ भी हो, ऐसा ले लें। इसको आपके नेक के पीछे प्लेस करें। ऑल राइट, नेक के पीछे कोई बहुत हार्ड चीज लेने की जरूरत नहीं, बस इतना ही चाहिए। अब दोनों एल्बोज को अपनी हाइट पर लगा लो। सोफा है, सोफे पर भी रखा जा सकता है, लेकिन सोफा जनरली सॉफ्ट होता है तो नीचे चला जाता है, तो आप हैंडल देख सकते हो या टेबल। अब आपने क्या किया, इसको पकड़ के रखा ताकि आपकी ये वाला पोस्चर खराब ना हो नीचे जाने में। अब आपने अपने आप को नीचे ले जाना है। हिप को देखिए जरा मैं क्या कर रही हूँ, नीचे नीचे गया, यस। अब फिर से ऊपर आ गए। ऑल राइट, आप चाहे तो थोड़ा और पास आ सकते हैं। तो ऐसे रखा, नीचे गए। जब आप नीचे जा रहे हो, कैन यू सी, मैं हिप्स को पीछे की तरफ पुश कर रही हूँ, यहाँ एक कर्व बन रहा है, नेक ऊपर है, ताकि जैसी स्पाइन की शेप हमें भगवान जी ने दी है हम उसी को मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे आपको जो लोअर एरिया है, स्पेशली ये उनके लिए ही हो गया लंबर एरिया वालों को, ऊपर आ गए। सर्वाइकल में भी आपको फर्क महसूस होगा इसमें, यस, ये सो ये छोटी छोटी और सिंपल एक्सरसाइजेस आपको, इसके लिए आपको योग में टू मच कॉम्प्लिकेशन, ऐसे मुड़ना ऐसे मुड़ने करने की जरूरत नहीं है। ये बहुत सिंपल सिंपल एक्सरसाइजेज आपको आपकी प्रॉब्लम से बाहर निकाल सकती हैं। हमारी एक वर्कशॉप आ रही है 20 तारीख को, 20 दिसंबर, कुछ ही दिन रह गए, कुछ ही सीट्स रह गई। उसमें ऐसी ही छोटी छोटी सिंपल एक्सरसाइजेस करवाकर जिन लोगों को स्लिप डिस्क है, लंबर एरिया में प्रॉब्लम है, टेल बोन में प्रॉब्लम है, थोरेसिक में प्रॉब्लम है, सर्विकल एरिया में प्रॉब्लम है, सबका इलाज किया जाएगा। और आपको एक्चुअली महसूस होगा कि आपने कुछ किया है और आपकी बैक आपको थैंक्स बोलने वाली है। प्लस एक और चीज जो बड़ी अच्छी है, स्पाइन से हमारी एनर्जी फ्लो करती है, मैंने पहले भी बहुत बार बताया है, जिसे हम चक्रास कह देते हैं। उनके ऊपर फोकस करके उनको मेडिटेशन के द्वारा भी वहां हीलिंग की जाएगी। तो ये सब होगा मेरी वर्कशॉप में लाइव, मेरे साथ आप करेंगे 20 से 24। जिस जो, जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं और इस पेन से बाहर आना चाहते हैं, अपने आसपास के लोगों को देखो जिनको ये दर्द है, उनका भला करें। Eight zero five four two four zero five four two number पर व्हाट्सएप कर दीजिए, राधे राधे लिखें, हम समझ जाएंगे आप वर्कशॉप करना चाहते हैं। Eight zero five four two four zero five four two. Radhe Radhe.